Friends, 20 सितंबर को हमने पोस्ट किया था। अरे हाँ भाई, कितनी बार बोलेगा मैंने बोला था, मैंने बोला था। Friends, ये तो सिर्फ वो नेगेटिव कमेंट वालों के लिए है जिन लोगों को लगता था कि ये सिर्फ एक क्लिक बेट है, थंबनेल बना के लोगों को अट्रैक्ट कर रहा है। उनके लिए सिर्फ याद दिलाने के लिए बोल रहा हूँ कि 20 सितंबर को बोला था और आज जो है एक वीक कंप्लीट हुआ है और निफ्टी ने 1300 पॉइंट का डिक्लाइन ऑलरेडी दे दिया है और वो भी एक वीक के अंदर अंदर। इसके साथ साथ मैंने स्ट्रेटजी वाला वीडियो भी शेयर किया था जो आज के दिन में 30,000 प्लस का प्रॉफिट भी दिखा रहा था, जो मैंने टेलीग्राम चैनल पे शेयर किया था। आप लोगों के लिए भी एक स्पेशल वीडियो बनाया था कि किस स्ट्रेटजी से ये कैप्चर कर सकते हैं आप 1000 पॉइंट का मूव जो है वो, राइट। और वो भी सेफ स्ट्रेटजी, ऐसा नहीं कि ऑप्शन बाइंग कर लेना है। आज टेलीग्राम चैनल पे मॉर्निंग में ही मैंने एक छोटा सा वीडियो बना के पोस्ट किया था जिसमें मैंने एक सपोर्ट रेंज मेंशन की थी, ये 25,135 से लेके 25,040 के आसपास, इस रेंज में निफ्टी सपोर्ट ले सकता है, ऐसा मैंने बोला था। 161% के आसपास ये रेंज आ रही थी, राइट। अभी आप देखेंगे तो निफ्टी ने, यहाँ पे हम देख लेते हैं, निफ्टी ने उसी रेंज में, ये इसी रेंज में जो 161% के पास आ रही थी, उसी रेंज में सपोर्ट बनाया और एक बाउंस दिया, राइट। और जब ये बाउंस दे रहा था तब वापस हमने टेलीग्राम चैनल पे शेयर किया था कि रेजिस्टेंस ये ले सकता है, ये करेक्टिव बाउंस हो सकता है और रेजिस्टेंस लेने के बाद फिर से ये डिक्लाइन कंटिन्यू कर सकता है। हमने रेजिस्टेंस रेंज जो है 100 टू 123 पॉइंट की दी थी, लेकिन ये यहाँ से थोड़ा ज़्यादा ऊपर चढ़ गया था, राइट। लेकिन फिर से मैंने यहाँ पे एक छोटा सा वीडियो बना के समझाया था कि ये हम इसको सिंपल एबीसी एबीसी और इम्पल्सिव मान रहे थे, लेकिन ये एक डबल जिगजैग करेक्शन बना, तो वो डबल जिगजैग करेक्शन भी मैंने ये छोटे से वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ था कि ये डबल जिगजैग करेक्शन है, तो वहाँ से फिर से ये भले ही 38% के ऊपर चला गया हो, लेकिन फिर भी ये वापस डिक्लाइन कर सकता है। और एक बार जब इसने डिक्लाइन करना शुरू कर दिया तो मैंने नीचे की तरफ 61% का टारगेट भी दिया था वेव 5 के लिए, राइट। लेकिन ये डिक्लाइन जो है वो इतना शार्प हुआ, मैं एक्चुअली एक्सपेक्ट कर रहा था कि ये वेव 5 का डिक्लाइन ये 1 2 3 4 और 5 इस तरीके से यहाँ पे 61% अचीव कर सकता है, लेकिन ये डिक्लाइन इतना शार्प एंड स्टीप था कि इसने ऑलमोस्ट ये इम्पल्सिव मूव यहीं पे ख़त्म कर दिया है, 1 2 3 4 5। और यहाँ पे अगर हम देखें, अभी चार्ट पे आ जाते हैं, आज पूरा आपके सामने ही करने वाला हूँ। ये 61% थोड़ा सा ही रह गया, ये आप देखेंगे कि ये कितने पॉइंट का है, ये वेव फाइव का टारगेट यहाँ से अगर हम देखें तो ये है 730 पॉइंट के आसपास का, राइट। अब ये यहाँ से यहाँ तक एक इम्पल्स कंप्लीट हुआ है तो वो 500 पॉइंट के आसपास का है, राइट। अब ये इम्पल्स तो कंप्लीट हो गया है तो कुछ बाकी तो है नहीं, इम्पल्स कंप्लीट हो गया और वेव फाइव का टारगेट बाकी है, तो इसका मतलब कि ये वेव फाइव का वन हो सकता है। अगर ये इतना बड़ा वेव फाइव का वन है 500 पॉइंट का, तो फिर उसके बाद ये 61 परसेंट के ऊपर भी अगर जाता है तब भी ये थ्री फोर फाइव बनाएगा तो 100 परसेंट को ब्रेक कर देगा, राइट। जो मैक्सिमम लेवल होता है वेव फाइव का, जो यहाँ पे नीचे की तरफ आ रहा है, उसको भी ये ब्रेक कर देगा। ये अगर पहला इम्पल्स है वेव फाइव का वन है तो इसका मतलब कि यहाँ पे ये फाइव नहीं हो सकता, ये थ्री फोर नहीं हो सकता, इसका मतलब ये वन और टू भी नहीं हो सकता। तो हो सकता है कि ये जो रिट्रेसमेंट है वो वेव फोर का यहाँ से नहीं बल्कि यहाँ से हो, यहाँ पे वन हो, यहाँ पे टू हो, बिल्कुल छोटा सा। जनरली इतना छोटा, इतने बड़े मुंह का इतना छोटा वेव वन होता नहीं है, लेकिन इस डिक्लाइन को देख के वो सिनारियो हमें लेना पड़ेगा, राइट। तो इसीलिए ये वेव फोर का रिट्रेसमेंट अगर हम यहाँ से निकालते हैं तो वो भी वैलिड हो सकता है। थर्टी एट परसेंट के ऊपर नहीं जा रहा है, इस रेंज में आ रहा है और डिक्लाइन भी ये कर रहा है। तो अभी के लिए ये हो सकता है, ये वन टू, ये थ्री, ये फोर और ये फिफ्थ। इम्पल्स तो कंप्लीट लग रहा है, लेकिन प्रोजेक्शन वाइज देखना होगा कि क्या अपना मिनिमम क्राइटेरिया जो है वेव फाइव का, क्या वो अचीव कर रहा है। तो उसको अगर हम लगा के चेक करें तो हाँ, ये मिनिमम अपना थर्टी एट परसेंट का क्राइटेरिया है जो वो अचीव कर रहा है, तो वेव फाइव के लिए ये एलिजिबल है। तो यहाँ से यहाँ तक अगर एक इम्पल्स कंप्लीट हुआ है, इसकी अब हमें ज़रूरत नहीं है, ये हमें इस, इसके लिए लगाया था कि अगर ये वन टू, ये थ्री, ये फोर है तो थ्री एक्सटेंडेड नहीं था तो फाइव एक्सटेंडेड होना चाहिए। लेकिन अब इसको देख के हमें नहीं लग रहा है कि ये वेव फाइव यहाँ आएगा, राइट, वन टू थ्री फोर फाइव बना के। तो ये पूरा प्लान ही हमने चेंज कर दिया, इसको निकालो, इसको निकालो। अब हो सकता है कि ये वन टू थ्री फोर और ये फाइव है, राइट। और फाइव की रेंज अगर हम निकालें, ऑलमोस्ट ये स्मॉलर टाइम फ्रेम में देख के लग ही रहा है कि इम्पल्सिव कंप्लीट हो सकता है। फिर भी अगर हम फाइव का प्रोजेक्शन निकालें कि छोटा मोटा गैप डाउन अगर खुल भी जाए तो मतलब इस रेंज से ज़्यादा डिक्लाइन होने के चांसेस कम है, राइट। ये बहुत ज़्यादा ही हो जाएगा फिर। अभी ये अगर इम्पल्स कंप्लीट हो गया है तो इस पूरे इम्पल्स का रिट्रेसमेंट हमें निकालना होगा। तो वो कितना आ रहा है, थर्टी एट परसेंट भी इतना आ रहा है, लेकिन हमें तो इंटरेस्ट है फिफ्टी परसेंट में और सिक्सटी वन परसेंट में भी, राइट। तो अभी ये इम्पल्सिव अगर ये बड़ा कंप्लीट हुआ है और इसका पूरे इम्पल्स का रिट्रेसमेंट अगर आने वाला है, ये सब हटा दो, मार्केटिंग के लिए यहाँ पे रखा है, अगर किसी को फ़ोन करना है तो सीखने के लिए, लेकिन ये अभी थोड़ा सा हटा देते हैं, राइट। तो इस रेंज में अगर करेक्टिव बाउंस आता है, कोई किसी भी तरीके का करेक्टिव फाइव टाइप की पैटर्न है, इसमें से कोई भी पैटर्न बन सकती है, और उसके बाद मान लीजिए 50 परसेंट तक या 61 परसेंट की रेंज में एक आता है, तो अप्रॉक्सीमेटली हम उसका एक्चुअल में नीचे का प्रोजेक्शन निकालते हैं। मान लीजिए कि 50 परसेंट से रिवर्स होता है तो उसका नीचे का टारगेट सी का कितना आ रहा है वो देख लेते हैं। 123 परसेंट ऐड कर देते हैं। कहाँ पे आ रहा है, ये ये रेंज आ रही है। जो अपना ओवरऑल टारगेट है वेव फोर का, ये ये रेंज आ रही है, राइट। तो उस रेंज में ये ऑलमोस्ट 123 परसेंट उसको टच कर रहा है, राइट। तो हो सकता है ऐसा कि ये इम्पल्सिव हो और करेक्टिव आए यहाँ तक और फिर वापस यहाँ से डिक्लाइन कंटिन्यू करे। जैसे ये ऊपर ज़्यादा जाएगा, 61 परसेंट को जाएगा ऊपर, तो वहाँ से जो डिक्लाइन आएगा तो हो सकता है कि वो वेव सी 123 परसेंट से ज़्यादा प्रोजेक्ट करे, क्योंकि ये मिनिमम 23 परसेंट जो है वो इसके नीचे आ रहा है, राइट। तो उस तरीके से पूरा सिनारियो मैं अभी देख रहा हूँ। बाकी अभी भी इसमें चेंजेस हो सकते हैं, जैसे कैसे ये डिक्लाइन को देख के मैंने ये वन टू वाला चेंज करके रख दिया। अब मान लीजिए कि मंडे को यहाँ से कुछ और सिनारियो बनता है तो ये भी चेंज कर देंगे। जैसे जैसे मार्केट हमें बोलेगा कि नहीं मैं तो ये कर रहा हूँ, तो हम भी उसके पीछे पीछे चले जाएंगे। ELLIOTT wave ऐसा नहीं है कि मतलब हमने बोल दिया तो पत्थर की लकीर, मार्केट जैसे मूव करता है वैसे हम ELLIOTT wave का यूज़ करेंगे। जब तक ये नहीं सीखेंगे तब तक आप ELLIOTT wave नहीं सीख पाएंगे। लोगों को लगता है कि ELLIOTT wave मतलब पत्थर की लकीर, एक बार काउंटिंग दे दिया तो वो चेंज कर दिया तो तो भाई मूछे मुंडवाने जैसा हो गया। नहीं भाई, ऐसा कुछ भी नहीं है, राइट। मार्केट के हिसाब से हमें चेंज होना पड़ेगा। तो ये तो मैंने एक सिनारियो बोल दिया। अब मान लीजिए कि ये दोनों में से कुछ भी नहीं है, मार्केट तो यहीं पे इम्पल्स कंप्लीट कर दिया है, यहाँ पे ही, और ये ए और ये ए है और ये बी है, या तो ये वन है ये टू है, जो भी हो, राइट। अगर ये ए और बी है और ये सी शुरू हो चुका है तो उस केस में क्या होगा कि ये जो डिक्लाइन शुरू हुआ है उसके 38 परसेंट के ऊपर भी नहीं जाना चाहिए मार्केट, अगर वो सिनारियो है तो। तो मतलब हमें एक और पॉइंट मिल गया कि अगर मार्केट 38 परसेंट के ऊपर जाता है, इस वाले लेवल के ऊपर 25,160 के आसपास आ रहा है, इसके ऊपर जाता है, इसका मतलब कि ये इम्पल्स कंप्लीट हो चुका है और मार्केट अब इस रेंज में करेक्टिव बाउंस देगा। ये एक और लेवल हमें मिल गया।
राइट। और अगर इसके ऊपर नहीं जा पाता, इसी रेंज में टाइम स्पेंड करके करेक्टिव पैटर्न बना के डिक्लाइन करता है, तो हो सकता है कि ए और बी यहीं पे कंप्लीट हो गए हैं, ये पूरा हो गया ए, ये पूरा हो गया बी, और सी यहाँ से ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है जिसमें ये वन है और टू इस रेंज में बनेगा, राइट। तो पूरा आप यहाँ पे एनालिसिस समझ गए। आज मैंने वो इमेजेस सेव कर कर के नहीं बनाया है, जो भी किया है आप सबके सामने ही किया है। कभी-कभी वो सब बना के सेव करना, फिर दूसरा मॉड्यूल बनाना, वो सब बोरिंग लगता है, राइट। तो आज मैंने आपके सामने ही सब कुछ समझा दिया कि मैं किस तरीके से चीज़ों को देखता हूँ और फिर उसके हिसाब से रीजनिंग करके कोई एक कंक्लूजन पर पहुँचता हूँ। अगर ये मैंने अलग-अलग सेव करके समझाया होता तो आपको ये नहीं पता चलता कि ये सब करने के लिए मैं क्या-क्या चीज़ें देखता हूँ, वो आपको नहीं पता चलता, राइट। ये सब सेट करके देता हूँ, यहाँ पे ये वेबसाइट आनी चाहिए, ये नंबर दिखना चाहिए, वो सब सेट करके देता हूँ। इन चीज़ों को भी अच्छी तरीके से ड्रॉ करके देता हूँ, राइट। अब तक आप वीडियो देख रहे हैं मतलब आप ELLIOTT WAVE सीखने के लिए बहुत इंटरेस्टेड है। अभी हो गया मेरा, जाइए।